चलो आज बनाते हैं मेरी फेवरेट सब्ज़ी Chane ki daal ki lauki। इसको बनाने के लिए सबसे पहले कुकर में लौकी, घिया, भीगी हुई Chane ki daal, हल्दी, लाल मिर्च, नमक और पानी डालकर अच्छे से मिक्स करके कुकर का ढक्कन लगा के दो से तीन सीटी लगा लिया है। फिर एक कढ़ाई ली है, उसके अंदर डेढ़ चम्मच तेल डालकर जीरा, हींग का छौंक लगाकर तीन से चार हरी मिर्च काट के दो मीडियम साइज़ टमाटर डाल के थोड़ी देर पका लिया है। फिर थोड़ी सी हल्दी, लाल मिर्च, सूखा धनिया और पानी डालकर मसाले को अच्छे से भून लिया है। मसाला पकने के बाद Chane ki daal ki lauki को कुकर से कढ़ाई में ट्रांसफ़र कर दिया है। मिक्स करके उसमें एक उबाल आने तक पका लिया है। उसके बाद नमक, गरम मसाला, ताज़ा हरा धनिया डालकर मिक्स किया है एंड गर्मा गर्म सर्व किया है। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें। बाय।